हेलो दोस्तों, RGCOOL में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे Samsung front load के एरर कोड के बारे में। जिसे एरर कोड आप स्क्रीन में देख पा रहे होंगे, फाइव डी एरर कोड आ रहा है। तो आज इसके बारे में देख लेंगे कि ये क्यों आता है। तो सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कर ले तो दोस्तों, और नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो जैसे इसमें देखेंगे फाइव डी एरर कोड आ रहा है, तो इसका प्रॉब्लम होता है दोस्तों कि एरर कोड आने का कारण होता है कि मशीन में जब स्पिन होता था इसमें, तो क्या है कि पानी स्पिन में भी लेता रहता था हमेशा। तो एक्चुअली होता क्या है कि स्पिन होने टाइम इनलेट से जो पानी आना रुक जाना चाहिए, क्योंकि पानी आएगा तो कपड़ा सूखेगा नहीं, तो स्पिन के समय बंद होना चाहिए। तो एक्चुअली होता क्या था कि इसमें स्पिन के स्पिन के समय भी पानी आते रहता था, जिसके कारण क्या होता है कि कपड़ा सूख नहीं पाता था। तो मेन ये दिक्कत चेक करने पे पता चला कि इसका समस्या पीसीबी से था। तो इसका पीसीबी से जो इनलेट वाल्व होता है उसका सप्लाई स्पिनिंग के टाइम बंद नहीं बंद नहीं होता था, जिसके कारण ड्राई ड्रायर जब चलता था स्पिनिंग के समय ये रेगुलर इसमें पानी आते रहता है। तो इसके वजह से क्या है, ओवर फिनिंग के वजह से इसमें फाइव डी एरर शो करता है। तो इस केस में दोस्तों हमने जो पीसीबी है, पीसीबी को हमने चेंज किया, लेकिन चेंज करते हुए वीडियो मैं इसमें दिखा नहीं पाया क्योंकि मैं उसमें शूट नहीं कर पाया। तो इसमें प्रो समस्या थी पीसीबी का, क्योंकि हर सेक्शन में जो बिजली सप्लाई टाइम टू टाइम देना पीसीबी का काम होता है, इसमें पीसीबी हमारा फॉल्टी हो चुका है, जिस कारण सप्लाई इनलेट का इनलेट वाल्व का बंद नहीं कर पा रहा है, जिस वजह से स्पिनिंग के स्पिनिंग जब होता है, कपड़ा जब सूखता है ड्रायर चलने के टाइम, उस टाइम भी पानी लेता रहता है। तो इससे उस वजह से ये five D error code show करता है। तो जैसे पीसीबी को देख पाएंगे, ये फ्रंट का व्यू है सामने से, तो इस तरह का इसमें पीसीबी लगा हुआ था। तो इसको फाइनली हम लोगों ने चेंज किया, जिसके बाद मशीन जो है नॉर्मली वर्क करना चालू कर दिया और कोई समस्या नहीं आया, ये रेगुलर चलता रह गया। और भी मैं दिखाऊं तो ये बैक साइड का जो कनेक्शन है पीसीबी का, वो बैक साइड का है, वो सामने से अभी देखे जो फ्रंट का था, ये बैक का था। तो इस तरह का अगर एरर आए दोस्तों, 5D error show करे तो ओवर वाटर फिलिंग का होता है, तो इसमें आप आसानी से आप प्रॉब्लम पकड़ सकते हैं। तो इसी तरह आप भी काम करें। तो thank you दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए, और चैनल सब्सक्राइब कर ले दोस्तों न्यू न्यू वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद दोस्तों, thank you.